Popular sitcom show Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah पिछले पंद्रह वर्षों से लोगों का entertainment लेवल बनाए रखने के लिए कहानी में नए नए प्रयत्न करने में कसर नहीं छोड़ रहा। मगर फैंस को इंतजार है उस किरदार का, जिसके बिना शो के बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। दयाबेन कैरेक्टर की छह साल से शो में वापसी नहीं हुई है। हाल ही में कहानी को ऐसा दिखाया गया जिससे फैंस को लगा कि फाइनली इस कैरेक्टर की एंट्री हो रही है, मगर अरमानों पर पानी फिरने पर उन्होंने शो को बॉयकॉट करने की मांग की, जिसके बाद प्रोड्यूसर असित कुमार मोदी और एक्टर सचिन श्रॉफ ने फैंस के लिए मैसेज शेयर किया है। दयाबेन कैरेक्टर की वापसी न होने पर फैंस ने मेकर्स पर उनकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाते हुए शो को बॉयकॉट करने की बात कही। इस बीच अपनी लॉयल ऑडियंस का मन बनाए रखने के लिए asitmodi ने कहा कि वो जल्द से जल्द दया भाभी को गोकुलधाम सोसाइटी में लेकर आएंगे। उन्होंने कहा, गुस्सा उसी पर करते हैं जिससे हम बहुत प्यार करते हैं। आपका प्यार हमारे सिर आंखों पर, आपका प्यार हमारी प्रेरणा है, आपके प्यार की हमें बहुत कदर है। हम आपकी भावनाओं से खिलवाड़ नहीं कर रहे। यकीन कीजिए, हम दया भाभी को जल्द से जल्द वापस लेकर आएंगे। कुछ परिस्थितियां ऐसी बनी कि हम दया भाभी को इस दीपावली गोकुलधाम सोसाइटी में नहीं ला पाए। बस अब कुछ दिनों की बात है, दया भाभी गोकुलधाम सोसाइटी में जल्द आएंगी। अब रोइए मत, हंसिए हमारे साथ और नई नई कहानियों का आनंद लीजिए। asitmodi के मैसेज के बाद भी कई फैंस का दिल नहीं पसीजा।